नमस्कार, खास मुलाकात में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आदित्य नामदेव। चार साल विश्वास के, चार साल छत्तीसगढ़ के स्वाभिमान के, छत्तीसगढ़ की जनता के, चार साल की चुनौतियों के, चार साल के किए गए कामों के। मुख्यमंत्री bhupesh baghel ने 17 दिसंबर 2018 को मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। चार साल बीत चुके हैं। इन चार सालों में सरकार जनता तक कितनी पहुंची, कितनी चुनौतियां रहीं और आने वाला एक साल छत्तीसगढ़ की जनता को क्या कुछ देगा, इन तमाम विषयों पर आज हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ खुद मौजूद हैं छत्तीसगढ़ के मुखिया मुख्यमंत्री bhupesh baghel. सीधा मैं उनसे बातचीत करता हूं। बहुत बहुत शुभकामनाएं सर।
जी नमस्कार।
सर, पहला सवाल तो मैं यही कहूँगा कि सर, चार साल समय बहुत ज़्यादा नहीं होता, क्योंकि चुनौतियाँ बहुत थीं सर। चुनौतियाँ उस नाते भी हमने देखी है 2013 से 2018 में हर छोटी-छोटी घटनाओं में मौजूदगी, कार्यकर्ताओं को लगातार रिचार्ज करना, वो चुनौती एक विपक्ष की थी सर। ये चुनौती सत्ता चलाने की है सर। कितनी अंतर है वो चुनौती और इस चुनौती में सर?
देखिए, कार्यकर्ताओं के साथ मिल के आम जनता के मुद्दों को लेकर लड़ाई लड़ना वो एक अलग आ, अलग हिस्सा है, अलग विधा है और अलग अनुभव है। और वही चीज़ आप सत्ता में रहते हैं तब आपको उसको आ, उसको नियम बनाना, विधानसभा से पारित करना, उसके लिए फंड जनरेट करना और उसको लागू करना, ये एक अलग विधा है, अलग चुनौतियां हैं और अलग संघर्ष है। लेकिन एक चीज़ उसमें कॉमन है कि मेहनत उसमें भी है और मेहनत इसमें भी है।
उस मेहनत में ज़्यादा मज़ा था कि इस मेहनत में ज़्यादा मज़ा है?
दोनों का अपना आ, आ, अनुभव है। <clears throat> मेहनत तो उसमें भी है, लेकिन वो सारी चीज़ें आपके हाथ में होता नहीं। आप ये कहते हैं कि ऐसा होना चाहिए और ऐसा नहीं हो रहा है, इसमें आपको ऐसा करना है। तो वो काम करने के बाद जो उपलब्धि होती है, वो वो संतुष्टि जो देता है वो अलग अनुभव है। उसमें लोगों के लिए संघर्ष करना और लोगों का आशीर्वाद मिलना वो अलग अनुभूति है।
आरक्षण एक बहुत बड़ा विषय हो गया सर छत्तीसगढ़ में। संवैधानिक टकराव के हालात बन चुके हैं छत्तीसगढ़ में। जो खबरें आई थी बहुत साफ था उसमें, जिस समय जिस क्षण ये विधेयक आएगा उसमें सिग्नेचर हो जाएगा। समय बीतता जा रहा है और जो बयान उस तरफ से आ रहे हैं राजभवन की तरफ से, वो लगता भी नहीं कि अब उसमें सिग्नेचर होगा। क्या स्थिति देख रहे हैं आप, क्योंकि जनता आपकी तरफ देख रही है, क्या कोई विकल्प है आरक्षण को लेकर?
देखिए, राज्यपाल के पास तीन ऑप्शन हैं, या तो उसे लौटा दे, या अनंत काल तक के अपने पास रख ले, या फिर वो राष्ट्रपति के पास भेज दे। लेकिन इन तीनों हालात में प्रदेश की जनता का नुकसान है और प्रदेश की जनता के हित में यही है कि उसे तत्काल सिग्नेचर करके देना चाहिए।
ये एकात्म परिसर से जो पर्ची आई है उसके आधार पर राज्य सरकार की जो चिट्ठी लिखी गई है वो संवैधानिक तो नहीं कहा जा सकता, क्योंकि आप उस प्रकार से संविधान में आपको व्यवस्था नहीं है कि आप इस प्रकार से किसी एक्ट में क्वेरी करें, ये <clears throat> कहीं है नहीं। लेकिन एकात्म परिसर से पर्ची आने के बाद आपने ऐसा किया है, मैं समझता हूँ उचित तो नहीं है।
छत्तीसगढ़ में पहली बार ऐसी स्थिति देख रहा हूं सर इतने सालों की पत्रकारिता में कि किसी समाज ने राज्यपाल का बहिष्कार कर दिया हो। ये स्थिति कहाँ लेकर जा रही है छत्तीसगढ़ को?
तो इसका मतलब ये है कि भारतीय जनता पार्टी है वो आरक्षण के विरोध में है। वो नहीं चाहती कि आरक्षण लोगों को मिले, उसका लाभ मिले, और कर भी रही है। जितने पद हैं सब समाप्त कर रहे हैं, जितने सार्वजनिक उपक्रम हैं वो लगातार बेच रहे हैं, रेलवे में भर्ती बंद है, एयरपोर्ट आप बेच रहे हैं, एयर एयरलाइंस बेच दिए, बहुत सारे सार्वजनिक उपक्रम बेच रहे हैं, नगरनार भी उसके लाइन में है, उसमें यदि नगरनार रह सर एनएमडीसी चलाती तो निश्चित रूप से आरक्षण का लाभ वहाँ के लोगों को मिलता, आदिवासियों को, पिछड़े वर्ग के, अनुसूचित जाति के, सब वर्गों को मिलता। लेकिन अब चूँकि निजी हाथ में यदि बिक गया तो फिर आरक्षण का लाभ कहाँ से मिलेगा? तो पिछले दरवाजे से सब वो पद ही समाप्त कर रहे हैं, तो आरक्षण एक प्रकार से विरोध में ही काम कर रहे हैं। आप देखेंगे कि आईएएस अधिकारियों की जगह आप पंद्रह परसेंट आप कॉर्पोरेट सेक्टर से ले रहे हैं, तो आरक्षण तो ख़त्म हो गया। तो ऊपर लेवल में देखें और निचले स्तर पर देखें, वो सब पद समाप्त करते जा रहे हैं। पैंतीस चालीस ट्रेन यदि बंद कर रहे हैं छत्तीसगढ़ में, तो इसका मतलब ये है कि उसमें फिर ड्राइवर भी नहीं लगेगा, क्लीनर भी नहीं लगेगा, गार्ड भी नहीं लगेगा। क्या ज़रूरत फिर? आप एक वंदे भारत शुरू कर देंगे और चालीस ट्रेन बंद कर दें।
मैं उसी पे आ रहा हूँ सर, एक आम आदमी की अप्रोच से बहुत दूर है वो ट्रेन। तेरह सौ चौदह सौ रुपये एक आम आदमी नहीं दे सकता नागपुर जाने का। क्या विकल्प है? शादियां हैं बच्चों की, लोगों के घर में लोग आते जाते हैं, पूरी तरह से एक एक वैक्यूम टाइप का हो गया है। आम लोगों के लिए ट्रेन चल ही नहीं पा रही, क्या उसके लिए कोई ऑप्शन नहीं?
देखिए, राहुल जी सही बात करते हैं कि वो चाहे नोटबंदी करे, जीएसटी करे, लॉकडाउन करे, अब वो ट्रेन बंद करके लोगों की जेब से पैसा निकाल रहे हैं और पैसा निकाल के चंद उद्योगपतियों की जेब में डाल रहे हैं। तो वही काम ये हो रहा है। अब पैंतीस चालीस ट्रेन यदि चल चलती तो उसमें मध्यम श्रेणी के लोग, निम्न मध्यम आय वर्ग के लोग, गरीब लोग इसमें यात्रा करते हैं, सस्ते दर में होता है यात्रा। अब उसको महंगा देना पड़ेगा और आप सब बेच रहे हैं तो पैसा किस किसका निकला? आम जनता की जेब से पैसा निकला, गया किसके पास? बड़े लोगों के पास।
सर जब जब पदयात्रा हुई है तब तब सिंहासन डोले हैं सर। मैंने देखा है आपको ही पदयात्रा करते हुए, महात्मा गांधी की भी पदयात्रा के बारे में हमने सुना है सर। सौ दिन हो चुके हैं राहुल जी की पदयात्रा को, कितना अंतर मान रहे हैं सर ये सौ दिन में? क्योंकि उद्देश्य बहुत अलग है, जोड़ रहे हैं लोगों को और सहसा लोग उस पदयात्रा में शामिल हो रहे हैं। कितना अंतर देख रहे हैं सर?
देखिए, इस पद यात्रा में तीन मुख्य बिंदु हैं। पहला महंगाई है, दूसरा बेरोजगारी है और तीसरा जो समाज में जो जहर घोलने का काम किया गया है, उसे दिलों को जोड़ने की बात कही जा रही है। तो हमारे देश में ऋषि मुनियों ने समाज को जोड़ने का काम किया, समाज सुधारकों ने समाज को ऊपर उठाने का काम किया, लेकिन सत्ता के लालच में और अपने मित्रों को लाभ पहुंचाने के लिए आप लगातार सांप्रदायिकता के जहर घोलते रहें। सत्ता मिल गई और उसके बाद अपने उद्योगपति साथियों को आप बेतहाशा पैसा दे रहे हैं। न किसानों की किसानों को दाम मिल रहा है, न बेरोजगारों को काम मिल रहा है। ये स्थिति निर्मित कर दी। इस पदयात्रा से फायदा ये हुआ कि जो मूल जो समस्या है लोगों की, उधर ध्यान गया है कि हाँ, महंगाई से हम त्रस्त हैं, बेरोजगारी से हमारे हमारे लड़के बच्चे हैं वो जूझ रहे हैं, और ये जो अपने लाभ के लिए जो सांप्रदायिकता का जहर घोला जा रहा है वो समाज के लिए ठीक नहीं है। इस बात को लोग महसूस कर रहे हैं।
तीन राज्यों में चुनाव इसलिए मैं महत्वपूर्ण मानता हूं सर, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान, जहां कांग्रेस की सबसे ज़्यादा संभावनाएं हैं सर, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का भी कंसंट्रेशन अब इन्हीं राज्यों में सबसे ज़्यादा है। किस तरह से स्थिति देख रहे हैं सर 2023 की?
देखिए, यदि भारत का नक्शा आप देखेंगे <clears throat> तो बीच का जो पट्टी है उसी में भारतीय जनता पार्टी है, जिसमें <clears throat> कर्नाटक, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात और उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश और नॉर्थ ईस्ट का, तो बस ये पट्टी है। ऊपर भी भारतीय जनता पार्टी नहीं है, नीचे भी भारतीय जनता पार्टी नहीं है। और यदि महाराष्ट्र और कर्नाटक और मध्य प्रदेश ये जब तीनों जोड़ जोड़ तोड़ नहीं करते तो उनके पास केवल उत्तरांचल और उत्तर प्रदेश बसता। तो ये स्थिति अब भारतीय जनता पार्टी धीरे धीरे सिमटती जा रही है, तो आने वाले चुनाव भी और सिमट जाएगी।
सर, हर शख्स जब आईने में खड़ा होता है तो खुद का प्रतिबिंब देखता है सर, आप भी आईने में खड़े होते होंगे। क्या लगता है उन चार सालों में कौन से ऐसे काम है जिसको देखकर आज भी ऐसा मन को तसल्ली होती कि हाँ मैंने ये बहुत अच्छा किया, और एक टीस भी होती कि ये मैं नहीं कर पाया, ऐसे कौन से काम थे सर?
देखिए, सबसे पहली बात यह कि जब किसानों को मैं देखता हूँ, उसके चेहरे में जो प्रसन्नता है वो आत्मिक सुख देखता मिलता है। महिलाओं में जो अभी चाहे हम गोधन न्याय योजना की बात करें, चाहे आ, और जो स्व सहायता समूह के माध्यम से जो काम कर रहे हैं, उनमें जो आत्मविश्वास आया है वो खुशी देती है। आदिवासियों के बीच में जो जाते हैं, ज़मीन उनको मिला, लोहानी गुड़ा ज़मीन वापस किए, फॉरेस्ट राइट एक्ट पट्टा मिला, लघु वनोपज की खरीदी हुई और उसके जीवन जो परिवर्तन आया और अब आ, उसके चेहरे में कोई भय नहीं दिखाई देता, तो ये सुकून देने वाला है। तो इस प्रकार से बहुत सारे ऐसे उदाहरण हैं जो जिससे खुद को लगता है कि हाँ हमारी सरकार बनने से इन वर्गों को, इन परिवारों को लाभ मिला है, तो बहुत सुकून मिलता है।
कौन से ऐसे काम हैं ऐसा लगता है कि थोड़ा और समय मिल जाता तो और अच्छा हो पाता सर?
भारत सरकार से कुछ हमको सहयोग मिलता तो हम और बेहतर कर सकते थे, जैसे हम कार्गो ला सकते थे यहाँ, उसको अनुमति देना है, एथेनॉल प्लांट की अनुमति दे सकते थे, हम किसानों को जीवन और बेहतर कर सकते थे। कार्गो आ जाता तो लोगों को रोजगार मिल जाता, व्यापार व्यवसाय बढ़ता और जो उत्पादक वर्ग उसको ज़्यादा कीमत मिलता। तो ये सब तकलीफ देने वाली चीज़ें हैं।
चार साल में काम बहुत हुए, लेकिन सर अड़चने, अड़चन का मैं शब्द बोल रहा हूँ, ईडी और आईटी, ये लगातार, और ये मानकर चलिए कि चुनाव तक आज रमन सिंह ने बहुत बड़ा बयान दिया है सर, ईडी और आईटी जाएगी नहीं, छोड़ेगी नहीं। ये शब्द क्या है सर? क्या ये शब्द आने वाले एक साल और परेशानी में डाल सकते हैं, या सरकार आपको लगता है कि ये सब नहीं होते तो आज छत्तीसगढ़ और कहीं होता, लगता है मन में?
देखो, ऐसा है कि रमन सिंह के राज में हम लोगों ने बहुत तकलीफें उठाई, हमने जीरम देखा है और जीरम घटना के बाद से मन में मृत्यु का भय खत्म हो गया है। रमन सिंह ने मेरे पूरे परिवार को थाने में बिठाया था, मुझे जेल भी भेजा था, तो जेल का भी भय नहीं है मुझे। और पूरे प्रदेश की जनता जान रही है कि ये सरकार है हम लोगों के लिए काम कर रही है। और यदि ईडी आईटी आके यहाँ घूम रही गलियों में तो ये सरकार को परेशान करने के लिए है। तो अब जनता जनता के हित में हम काम करते रहेंगे, हम डरने वाले नहीं हैं, ना झुकने वाले नहीं हैं।
पश्चिम बंगाल में हमने वो देखा था टकराव ममता बनर्जी के समय, उससे बड़े टकराव के लिए क्या छत्तीसगढ़ आपको नजर आ रहा है? क्योंकि वही परिस्थितियां धीरे धीरे अब तो छत्तीसगढ़ में बनते जा रही हैं।
वो करे, वो रमन सिंह जो बोल रहे हैं इसका मतलब ये है कि उन लोग ठान लिया है कि हम मतलब आ, इन लोगों को गिरफ्तार करेंगे, परेशान करेंगे, तो करे, हमको कोई तकलीफ नहीं भाई। सोना है आग में तप के और खरा होता है, तो जितना तपाना है, जितना परेशान करना कर ले, हमें कोई परेशानी नहीं है।
सर 2000 से 2003 में आपने जोगी जी का भी शासन देखा सर, 2003 से 2018 डॉक्टर रमन सिंह को भी देखा, 2018 से 2022 अभी मुख्यमंत्री आप हैं। तीनों कार्यकाल को अलग किस तरह से मानते हैं और तीनों में अपने आप को किस तरह से बेहतर मानते
देखिए, ये समीक्षा तो आपको करना चाहिए, जनता को करना चाहिए, मैं उन पर छोड़ता हूँ, क्योंकि मैं अपनी समीक्षा नहीं कर सकता। और चूंकि वो कार्य,
हैं? बेहतर कैसे है सर ये दो कार्यकाल से तीन?
देखिए, जोगी कार्यकाल में मैं हिस्सा था, मंत्री था, तो उस समय ये चुनौतियाँ थी कि राज्य बना अलग हुआ है, कोष खाली है, उस समय काम शुरू करना है, प्रदेश में सूखा पड़ा हुआ है, वो सब चीज़ें उसको व्यवस्थित करना वो काम था। और व्यवस्थित करके दे दिए सरप्लस बजट करके। और उसके बाद रमन सिंह जी के कार्यकाल आपने देखा है कि छत्तीसगढ़ के लोग ठगा हुआ महसूस कर रहे थे कि इसके इसके कार्यकाल में हमको कुछ मिला नहीं है, केवल चावल के अलावा, चावल वाला बाबा के अलावा, उसके अलावा कुछ मिला नहीं है।
तो न किसानों को दाम मिला, न नौजवानों को रोजगार मिला, न व्यापार व्यवसाय फला फूला नहीं, आतंक का साया था। पूरे बस्तर आप यहाँ से जाते थे, आपके परिवार के लोग चिंतित रहते थे कि घर लौट के आएगा कि नहीं आएगा। पत्रकारों की बात करूँ, यहाँ से जब आप रायपुर से जाते थे तो घर के लोग, पत्नी के चेहरे में ये प्रश्न तो उभरता ही था उसके माथे में कि जा तो रहा है, आएगा कि नहीं आएगा। आज वो स्थिति नहीं है प्रदेश में। तो प्रदेश में सुख शांति का वातावरण है, नक्सली बहुत पीछे चले गए हैं, बस्तर में शांति लौटने लगा है और विकास के काम लगातार हो रहे हैं, समृद्धि की तरफ लोग बढ़ रहे हैं। तो ये अंतर है इन तीनों कार्यकाल में।
भेंट मुलाकात बहुत आसान डिसीजन था नहीं सर, क्योंकि एक बार आप लोगों से बात करें जिनको आप पहले से जानते हैं, अचानक किसी भीड़ में पहुंच जाएं, कब कौन कौन सा सवाल कर दे अचानक, क्योंकि उसका जवाब हो सकता है अधिकारियों को भी ना पता हो सर। क्योंकि पहला हमने स्वरूप देखा है भेंट मुलाकात का, कई बार आप बहुत नाराज़ हुए, कई अधिकारियों को आपने सस्पेंड भी किया, लेकिन अब थोड़ा सा भेंट मुलाकात का स्वरूप हम बदला हुआ देख रहे हैं, अधिक से अधिक जनता के पास और एक आत्मीय स्वरूप भी। ये भेंट मुलाकात का कंसेप्ट कैसे आया था सर दिमाग में?
देखिए, उसका कारण यही है कि दो साल कोरोना में बीता, बहुत सारी योजनाएं हम लोगों ने लागू की, एक साल चुनाव बीत गया, दो साल कोरोना में बीत गया। तो जनता के बीच में ये पहुंच रहा है कि नहीं पहुंच रहा है, हम उन्हीं से पूछें, दूसरे से क्यों फीडबैक लें, सर्वे कराएं या कार्यकर्ताओं से पूछें, नहीं, सीधा उसी से पूछें। यदि गलत है तो उसे सुधारें और सही है तो फिर और आगे बढ़ें। तो ये हुआ शुरू शुरू में आ, ये हुआ कि अधिकारी उसको समझ नहीं पाए थे। अब क्या हुआ कि जब एक तहसीलदार के खिलाफ कार्रवाई कर दे तो पूरी जाति प्रमाण पत्र बन गया, अब कोई जाति प्रमाण पत्र की शिकायत नहीं मिलती। एक फूड ऑफिस फूड में काम अधिकारी के खिलाफ काम कर दे तो सबके राशन कार्ड सब, अब कहीं कोई शिकायत नहीं मिलती। तो कहीं भी बंटवारा, नामांतरण, खतौनी की कोई शिकायत नहीं। आम जनता को और क्या चाहिए? बिजली कनेक्शन है, ये सब सब कुछ हो रहा है। तो लोग वही बात पूछते। तो अब वो धीरे धीरे जब शुरुआत हुई थी तो कार्रवाइयाँ भी हुई, लेकिन तेजी से काम हुआ। तो मतलब तो यही है कि आम जनता का काम तेजी से होना चाहिए।
सब ये कहते हैं सर ये भेंट मुलाकात का पर्पस कोई दूसरा भी है मुख्यमंत्री जी का, कि कम से कम विधायकों को तो मैं नाप लूं, क्योंकि इन विधायकों के साथ बहुत आप बहुत पंद्रह साल आपने देखा है सर, लास्ट के पाँच साल तो हमने आपको फील्ड पे ही देखा है पूरी तरह से। बहुत आसान नहीं है, दूसरा चुनाव ज़िंदगी का सबसे कठिन चुनाव होता है, ये आप भी जानते हैं सर। बहुत सारे ऐसे लोग थे जो पहली बार चुन कर आए, जब क्षेत्र जाते हैं तो आप भी अपना एक ग्राफ तो बना रहे होंगे, किसका ग्राफ ऊपर है किसका नीचे। तो उम्मीद करें सर कि भेंट मुलाकात जब खत्म होगी, अगला चुनाव आएगा तो बहुत सारे नए चेहरे भी देखने को मिल सकते हैं।
देखिए, जब विधायक जब भेंट मुलाकात होती है तो विधायक साथ में बैठे रहते हैं, और कई जगह है विधायक से सवाल भी पूछ लिए गए, ऐसा नहीं है उनसे सवाल नहीं हुए, लेकिन ये है कि हमारे विधायक अधिकांश फील्ड में काम कर रहे हैं। ऐसी कोई नाराज़गी दिखाई नहीं देती कि बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं। दौरा भी कर रहे हैं, विकास के काम भी कर रहे हैं, लोगों भी काम कर रहे हैं, तो काफ़ी मतलब सकारात्मक रिपोर्ट आया है।
एक बात तो बिल्कुल साफ है सर, 2023 का चुनाव बहुत आसान नहीं होगा, क्योंकि बीजेपी साम दाम दंड भेद सब कुछ लगाएगी जो अभी से नजर आ रहा है। चेहरे बदलने पड़ेंगे ऐसा लगता है सर कि कुछ तैयारी है इसकी? क्योंकि
देखिए एक चीज़ है, पार्टी हाईकमान तय करती है किसको टिकट मिलेगा किसको नहीं मिलेगा। पार्टी हाईकमान के सामने जब मुझे मौका मिलेगा तो मैं अपने विधायकों के परफॉर्मेंस के बारे में बताऊंगा, है ना। उसके बाद हाईकमान फैसला करेगी कि हाँ ये जीत सकता है इसको देना चाहिए, ये नहीं जीत सकता तो उसको दूसरा काम दिया जाए, संगठन में काम किया जाए और दूसरा काम लगाया
चार साल में सबसे बड़ी चुनौती क्या लगी सर? चार साल बीच
जाए। यहाँ तो ऐसा कोई दिन नहीं बीता जिसमें चुनौती भरा ना हो। इतने पांच उपचुनाव हो गए, नगरीय निकाय चुनाव हो गए, पंचायती राज चुनाव हुए, और उसके बाद कोरोना आया। कोरोना रोज कोई नई परेशानियां खड़ी होती थी, कभी दवाई की, कभी बेड की, कभी ऑक्सीजन की, कितने सीमाओं में रोकथाम के, तो रोज़ कुछ ना कुछ समस्याएं आती रही है और उस चुनौती का सामना करते रहे और आगे बढ़ते रहे।
अब उपचुनाव का आपने जिक्र किया है तो सर उसी उपचुनाव में आता हूँ मैं सर। ये जानकारी आई थी सर, वो आप उसमें बोलना चाहें तो बोलें सर, कि ये संगठन नहीं चाह रहा था सावित्री मंडावी को लड़ाना, लेकिन आप अड़े हुए थे कि लड़ेगी तो सावित्री मंडावी। क्या आपका वहाँ का लोकल जो चीज़ें थी आपको नज़र आ रही थी कि सावित्री मंडावी लड़ेगी तो ही जीतेगी चुनाव?
नहीं, मैंने कभी ऐसा नहीं कहा। मैंने कहा कि जो सर्वानुमति हो वो होना चाहिए,
क्योंकि सावित्री जी कभी पॉलिटिशियन नहीं रही सर।
हाँ, लेकिन राजनीतिक परिवार से थे, उसके ससुर विधायक रहे, उसके पति विधायक रहे, खुद वो हमेशा जनता के बीच में रही है, तो ऐसा नहीं था कि वो बिल्कुल अनभिज्ञ थी, सभी कार्यकर्ताओं को जानती थी। और बात यही था कि सर्वानुमति से कोई नाम आया नहीं है और सभी अधिकांश लोग हैं वो सावित्री के पक्ष में थे, तो सावित्री की टिकट मिली।
छत्तीसगढ़ में कहते हैं सर छत्तीस जिले बन जाएंगे, क्या और ऐसी उम्मीद है कि?
अभी तो नहीं, अभी इस, इस चुनाव तक के तो नहीं। छः जिले बनाए हमने, पचासी तहसील बना दिए, ग्यारह अनुभाग बनाए, तो प्रशासन के विकेंद्रीकरण के काम तो हम लोग बहुत किया है, लेकिन अब चूंकि अब चुनाव नज़दीक है इसलिए कोई नया जिला बनाने का तो।
लॉ एंड ऑर्डर को लेकर बीजेपी काफ़ी मुखर हो रही है सर, इसमें कोई दो राय नहीं, जितनी भी घटनाएं हुई आरोपी पकड़े गए हैं, लेकिन ऐसा नहीं लगता सर कि आरोपी पकड़े जाने से ज़्यादा बेहतर यह है कि वो अंजाम तक पहुंचे वो पूरा केस, इसमें प्रॉपर मॉनिटरिंग ज़रूरत है, क्योंकि आपने पकड़ लिया उसके बाद जब कोर्ट कचहरी मामला जाता है तो कहीं ना कहीं लिंगर ऑन होता है और ध्यान नहीं दिया जाता सर, इसमें थोड़ी कमी महसूस।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के राज में तो बैंक लूट ली गए, पकड़ा नहीं गया, जेल ब्रेक हुआ, पकड़े नहीं गए, जीरम जैसी घटनाएं घट गई, कोई पकड़ा नहीं गया। तो भारतीय जनता पार्टी का शासन इस प्रकार होगा। हमारे जितने भी घटना हो, चाहे अपहरण के हो, हत्या के हो, वो सारे आरोपी पकड़े गए हैं। अब चूंकि न्यायालयीन प्रक्रिया है तो उसमें मैं हस्तक्षेप नहीं कर सकता, लेकिन हाँ, हम कोशिश ये करते हैं कि जो पीड़ित है उसको न्याय मिले।
बचे एक साल में प्राथमिकता क्या है सर? ये सवाल छत्तीसगढ़ की जनता जानना चाह रही है, क्योंकि अब नौ महीने का समय है सर, उसके बाद दो महीने तो फिर आचार संहिता मान लीजिए। ये नौ महीने की प्राथमिकता क्या रहेगी एज ए सीएम?
प्राथमिकता आपको बजट के समय दिख जाएगा, हम क्या-क्या करने वाले हैं वो बजट में दिखेगा, लेकिन हमारी कोशिश है कि बेहतर हम काम करें।
क्या और कसावट की ज़रूरत लग रही है सर मिशनरी में, बाकी चीज़ों में? क्योंकि कसावट आपको जानते हैं हम जितने भी, क्योंकि पहली बार देखते हैं कि प्रभारी मंत्री जाता है तो कलेक्टर वहाँ खड़ा होता है। पिछले शासन में भी हमने देखा था कि अधिकारी फ़ोन तक नहीं उठाते थे। ये कसावट जो शुरू से दिख रही है, ये एक साल और बढ़नी चाहिए ऐसा लगता है सर?
देखिए, हम सब, चाहे वो जनप्रतिनिधि हों, चाहे अधिकारी हों, कर्मचारी हों, सब जनता के प्रति जवाबदेह हैं। हम, हम लोगों को चुना इसलिए गया है और उनको, उनकी नियुक्ति इसलिए हुई है कि वो जनता के प्रति अपने कर्तव्य का निर्वहन करें। और जो कर नहीं सकता, या तो सरकार उनको बदल दे या फिर सरकार में जो बैठे हैं उसको जनता बदल दे। तो इसलिए ये है कि सब हम जनता के प्रति जवाबदेह हैं, तो हम लोगों को अपने जिम्मेदारियों का निर्वहन करना चाहिए।
अजय चंद्राकर का जो बयान आया सर, ये अचानक नहीं आया बयान। इस बयान के पीछे कोई ना कोई बात तो है कि रामविचार नेताम 2023 में सीएम का चेहरा होंगे भारतीय जनता पार्टी का। क्या ये रमन सिंह को दर्शक दीर्घा में भेजने की तैयारी है या कहीं ना कहीं ऊपर से कोई ऐसी परिस्थिति चल रही है कि इस बार आदिवासी मुख्यमंत्री बीजेपी प्रोजेक्ट करने जा रही है?
अब मुझे तो इसकी जानकारी नहीं है कि अजय चंद्राकर जी अचानक बोल गए, अब उसी से पूछा जाना चाहिए।
मुख्य प्रवक्ता भी हैं सर वो पार्टी के।
उसके बारे में तो भारतीय जनता पार्टी के लोग भी बताएंगे किसको सामने करके लड़ेंगे, उसे मैं नहीं बता सकता।
एक चर्चा ये भी चल रही है सर कि एक और प्रदेश अध्यक्ष नया बदला जा सकता है, दिल्ली में कई लोग कह रहे हैं। क्या ऑप्शन नहीं मिल पा रहा है प्रदेश अध्यक्ष जो तेरह से अट्ठारह के समय आपका हमने देखा? एग्रेशन एक जरूरी है सर विपक्ष के नाते, और आप भी मानते हैं कि सरकार तभी बेहतर चलती है जब सशक्त विपक्ष सामने हो, उसमें कुछ कमी लग रही है सर, कुछ बेहतर होना चाहिए।
मजबूत तो रहना चाहिए, क्योंकि प्रजातंत्र में मजबूत विपक्ष की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। यदि विपक्ष कमज़ोर हो तो फिर सत्ता निरंकुश हो जाती है। तो इसलिए ज़रूरी है विपक्ष मजबूत रहे। और अभी वैसे तो ये लोग बहुत सक्रिय रहते हैं, लेकिन दूसरे मामलों में सक्रिय रहते हैं, जनता के हितों के मामले में। अभी आरक्षण के मामला है, विधानसभा में पारित कर दिए, लेकिन अब यहाँ से एक आत्म परिसर से पर्ची जा रही है। ऐसी सक्रियता ठीक नहीं है।
प्रदेश अध्यक्ष भी सर ओबीसी से, नेता प्रतिपक्ष भी ओबीसी से, भारतीय जनता पार्टी के सर। अब नया शगुफा आदिवासी मुख्यमंत्री, ये हो क्या रहा है सर? क्या तय नहीं कर पा रही पार्टी लाइन?
देखिए, आदिवासी की हितैषी कभी नहीं रहे। भाई नंद कुमार साय को साइड कर दिए, ननकी राम कंवर को साइड कर दिए, बली राम कश्यप को साइड कर दिए।
और विष्णु देसाई को जब चाहे उतार देते हैं, उस, उसको तो बेचारे को तो विश्व आदिवासी दिवस उसी दिन हटाए उसको भाई। तो ये आदिवासी की हितैषी नहीं है।
सर एक आखिरी सवाल सर, चार साल पूरे हो गए हैं आपको सर, छत्तीसगढ़ की जनता को क्या कहना चाहिए?
छत्तीसगढ़ की जनता से मैं यही कहना चाहूँगा कि ये जो चार साल है वो आपके चार साल हैं। किसानों के, मजदूरों के, आदिवासियों के, महिलाओं के, बच्चों के, और तो स्वास्थ्य के, शिक्षा, रोजगार के लिए हम लोगों ने काम किया, किसानों को दाम देने का काम किया, नौजवानों को रोजगार काम देने का काम किया है। तो ये सरकार लगातार आपके हित में काम कर रही है और छत्तीसगढ़ की महतारी की सेवा लगातार सांस्कृतिक क्षेत्र में, चाहे गोटुल बनाने की बात हो, चाहे देवगुड़ी बनाने की बात हो, राम पर्यटन परिपथ की बात हो, तो स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार और संस्कृति, ये सबको लेके हम लोग चल रहे हैं। तो इसी इसी माध्यम से छत्तीसगढ़ महतारी के और ज़्यादा से ज़्यादा सेवा हम सब मिलकर करें, यही मैं प्रदेश की जनता से कहना चाहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत शुभकामनाएं सर आपको। सुना आपने मुख्यमंत्री bhupesh baghel को चार साल के कार्यकाल भी गिनाए और निश्चित तौर पर यह भी बताया कि चुनौती एक दिन की नहीं, लगातार चुनौतियों से भरा रहा ये चार साल, हर दिन चुनौती है और निश्चित तौर पर जिस प्रकार से सरकार काम कर रही है, अगला एक साल कैसा रहेगा ये झलक बजट में दिख जाएगी, ये भी साफ तौर पर उन्होंने बता दिया है। खास मुलाकात में इतना ही, अगली बार फिर किसी शख्सियत से आपकी मुलाकात कराएंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।